Bharat चाहता है कि जो ग्लोबल साउथ है, ग्लोबल साउथ के बारे में बातचीत हो। Bharat ने बोला है कि हम उन देशों की जबान बनेंगे। जो बाइडेन का कॉल आ रहा है, हेलो हेलो मोदी जी, मोदी जी क्या मैं आपसे बात कर सकता हूं? नहीं जो भाई, अभी हम लोग बात लगता है पाकिस्तानी एजेंसीज को इंटेलिजेंस कहना ही नहीं चाहिए, इंटेलिजेंस तो है नहीं इनमें, तो पाकिस्तानी अपनी एजेंसीज को इंटेलिजेंस एजेंसीज क्यों कहते हैं, मुझे ये समझ नहीं। तब आप, आपकी तो कंट्री में फौजी शासन रह चुका है चार बार, आपको इतनी अकल नहीं है। जय हिंद दोस्तों, मैं हूं मेजर गौरव आर्य और आप देख रहे हैं The Chanakya Dialogues. इस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा दोस्तों। अच्छा दोस्तों, कल republic day था, गणतंत्र दिवस था और आपने देखा कि किस तरीके से you know marching हुई, मार्च पास्ट हुए और किस तरीके से झांकियां आई, जैसे कि हर साल आती हैं। इस साल दो तीन चीज़ें नहीं थी। पहली बार तो अग्निवीर इसमें थे, एयरफोर्स के कंटिजेंट में चार या छह कुछ अग्निवीर थे, नारी शक्ति दिखाई, लेकिन जो सबकी आंखों में जो चीज़ जो समाई हुई थी, और कई लोगों ने मुझे फ़ोन करके भी सवाल पूछा, यार ये मेजर साहब, ये इजिप्शियन प्रेसिडेंट जो आया है, ये ना इसका कॉलम यहाँ पे मार्च कर रहा है, ये इसका क्या सिग्निफिकेंस है, ये इजिप्शियन आर्मी क्यों मार्च कर रही है? तो पहले फ्रेंच आर्मी भी आ चुकी है यहाँ पे, है ना, यूएई वाले भी आ चुके हैं। तो पहली बात तो मैं आपको ये बता दूं कि राजपथ, जिसे अब कर्तव्य पथ बोलते हैं, यहाँ पे ये पहली फॉरेन आर्मी नहीं है। इसके मायने क्या हैं, क्यों होता है ऐसा, क्यों किसी खास हेड ऑफ स्टेट को बुलाया जाता है? देखिए, ये बहुत बड़ी इज्जत की बात है जब आप किसी भी हेड ऑफ स्टेट को बुलाते हैं। जाहिर सी बात है आप उसको चीफ गेस्ट बन के बुला रहे हैं, और ये चीफ गेस्ट वाली जो रीति रिवाज है बहुत पुरानी है, ये अभी से शुरू नहीं हुई, ये Bharat में कई दशकों से हो रहा है, कई दिहाइयों से हो रहा है कि किसी फॉरेन पावर को आप प्रेसिडेंट को, आप उसके प्राइम मिनिस्टर को बुलाइए और चीफ गेस्ट यहाँ पे बराक ओबामा भी आ चुके हैं यहाँ पे, और फ्रांस के प्रेसिडेंट आ चुके हैं, दुनिया भर के, मतलब आप देख लीजिए कि पीपल have come here, और हर साल आते भी हैं। ये सिलेक्शन किस तरीके से होता है? सिलेक्शन ऐसे होता है कि जिस मुल्क के साथ आप ताल्लुकात बेहतर करना चाहते हैं, आपको लगता है कि वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, उस मुल्क को लगता है कि Bharat हमारे लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है। अब देखिए इजिप्ट, इजिप्ट क्यों इंपॉर्टेंट है? इजिप्ट कायदे से अगर आप टेक्निकली देखिए तो नॉर्थ अफ्रीका, इजिप्ट छूता है नॉर्थ अफ्रीका को, ठीक है, लेकिन Egypt is also in Asia एक तरीके से, इट स्ट्रैडल्स, मुझे ये कहना चाहिए कि it straddles both, it's not in Asia but it straddles both Asia and Africa. Suez Canal के बारे में हम सब लोग जानते हैं, कोई मैं नई बात आपको नहीं बता रहा इसमें। So a country that straddles both Africa and Asia is, जिसको कहते हैं ना कि स्ट्रेटेजिकली वेरी इंपॉर्टेंट, हमारे लिए सामरिक तौर पे, सामरिक दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये जो अल-सीसी साहब हैं, ये you know ये आर्मी चीफ भी होते थे, वहाँ के डिफेंस मिनिस्टर भी होते थे, और अब वहाँ के ये प्रेसिडेंट हैं। तो इज़ अ स्ट्रॉन्ग गाय, ये लिबरल हैं, इनका काफ़ी कुछ जो है ये मुस्लिम ब्रदरहुड के खिलाफ हैं, काफ़ी कर चुके हैं। किसी और दिन मैं आपको डिटेल में समझाऊंगा कि मुस्लिम ब्रदरहुड क्या है और अल-सीसी का उनके साथ क्या रिलेशनशिप है, इन द सेंस कि अल-सीसी ने बहुत बैंड बजाया उन लोगों का, राइट। और मोदी जी ने खास तौर से इसलिए अल-सीसी को बुलाया है कि इसमें दो तीन कारण है। पहली बात तो ये है कि जी ट्वेंटी समिट इस साल हो रहा है, आपको पता ही है कि जी ट्वेंटी समिट इस साल होगा, इस साल के एंड में कभी जी ट्वेंटी समिट India में होगा। और Bharat चाहता है कि जो ग्लोबल साउथ है, ग्लोबल साउथ के बारे में बातचीत हो। Bharat ने बोला है कि हम उन देशों की जबान बनेंगे या उन देशों की आवाज बनेंगे जिनकी खुद की इतनी आवाज बुलंद नहीं है। वो देश जिनकी डिप्लोमेसी जबरदस्त नहीं है, जिनकी मिलिट्री पावर इतना जबरदस्त नहीं है, जिनके पास पैसे नहीं है, वो देश, हम उनकी आवाज बनेंगे। और ये Bharat ने काम इस पे ऑलरेडी शुरू कर दिया है। साल का पहला महीना है ये, जनवरी है। लोग वादा कर देते हैं, फिर कभी जाके उनको याद आता है एंड में, लेकिन Bharat ने वादा करा और एक महीने के बाद ये काम हो गया है। तो दोस्तों इस तरीके से सिलेक्शन होता है, इस तरीके से you know किसी फॉरेन पावर को बुलाया जाता है, फॉरेन प्रेसिडेंट को बुलाया जाता है और ये सब बातें होती हैं। बड़ी अच्छी मीटिंग गई और काफ़ी चीज़ों पे अग्री भी करा। और एक और चीज़ है, इनका सुएज कैनाल इकोनॉमिक जोन है, तो वहाँ पे Bharat को ज़मीन देने की बात हुई है कि Bharat अपने प्लान्स इनको सबमिट करेगा कि हम ये इंडस्ट्रीज, यानी कि भारतीय कंपनी अब इजिप्ट में जाके काम करेंगी। तो ये एक बहुत बड़ा टेक अवे है। उसके अलावा बहुत पहले से इनके फाइटर पायलट्स को हम लोग ट्रेन करते आए हैं, लेकिन देखिए जो मिलिट्री ताल्लुकात होते हैं ना, मिलिट्री ताल्लुकात सिर्फ एक लेवल तक होते हैं। सबसे मजबूत ताल्लुकात जो होते हैं किसी भी मुल्क के भी मुल्क के साथ जो आपके होते हैं, those are economic ties. जो कॉमर्स की आपकी टाइज होते हैं ना, वो ज़्यादा मजबूत होते हैं। मिलिट्री ठीक है, आपने उनके पायलट्स को ट्रेन कर दिया, आपने ये कर दिया, ठीक है, दैट्स ऑल राइट, वो इंपॉर्टेंट है। लेकिन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या होता है, कमर्शियल टाइज होती हैं, इकोनॉमिक टाइज होती हैं, जो कि इजिप्ट के साथ हमारी हैं और अब और एक लेवल पे उनको बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। Egypt is also to our mind, to my mind, gateway to Africa. अगर हमें चाइना को काउंटर करना है तो इजिप्ट एक बहुत बड़ा इसमें हमारा साथी बन सकता है, अगर हम अफ्रीका की बात करें खासतौर से। अच्छा दोस्तों, एक और खबर है Indian Army के ताल्लुक से। Indian Army ने दो तीन चीजों का ऑर्डर दे दिया। पहली बात तो जेट पैक्स का ऑर्डर दे दिया, 48 जेट पैक्स। अब ये तस्वीर आप देखिए, ये जो तस्वीर है ये है एक आदमी की, ये हमने ऐसी इंटरनेट से ली है, एक आदमी की तो जेट पैक इस्तेमाल कर रहा है। एसेंशियली जेट पैक एक चीज होती है जिसको आप पिट्ठू की तरह अगर पहन लेते हैं तो आप उड़ सकते हैं, you can fly. So what the Indian army is doing is 48 jet pack suits ठीक है, और 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आप उड़ सकते हैं कुछ समय के लिए। तो मुझे लगता है खासतौर से जो हमारी स्पेशल फोर्सेज हैं, पैरा एसएफ है, उनके लिए बहुत काम की चीज़ है। अगर कभी आपको चीन के अंदर डालना हो, पाकिस्तान के अंदर डालना हो, तो आप आराम से वो जेट पैक से जाएगा और जाके अपना काम करके जेट पैक पहन के वापस आ सकता है। ये एक पॉसिबिलिटी है। तो 48 इन्होंने अभी ऑर्डर करने की बात करी है और 48 में ये होगा कि then you know इसको टेस्ट करा जाएगा, फिर देखेंगे कि और चाहिए होगा तो चार पाँच सौ और ले लेंगे, वो, वो तो पैसे की कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन टेक्नोलॉजी अभी टेस्ट आउट करना शुरू हो गई। दूसरी चीज जो फौज लेना चाह रही है वो लेना चाह रही है हंड्रेड रोबोटिक म्यूल्स। ये रोबोज हैं, म्यूल गधे को कहते हैं, जो खच्चर होता है जिससे कि फौज सामान ले जाती है ऐसे एरियाज में जहां पे सोल्जर्स का चलना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। अगर सोल्जर्स चल भी पाते हैं तो वो उतना सामान नहीं उठा पाते। अब एक खच्चर के ऊपर आप you know you can keep hundred K Gs, आपने सौ किलो रख दिया, अब कोई इंसान या डेढ़ सौ किलो रख दिया, लेकिन कोई भी इंसान सौ डेढ़ सौ किलो लेके आप उस हाई एल्टीट्यूड में चढ़ना उसके लिए नामुमकिन है, वो बैठ जाएगा, वो चल नहीं पाएगा। तो इसलिए उसकी जगह रोबोटिक जो रोबोट्स हैं वो रोबोज लिए जाएंगे, इनको रोबोटिक म्यूल्स कहा जाता है, और ये दस हजार फुट और उससे ऊपर की जगह में कार्रवाई करेंगे, यानी कि हाई एल्टीट्यूड के लिए ले रहे हैं, और वहां पे दुर्गम क्षेत्र जो है वहां पे ये सामान पहुंचाएंगे रोबोटिक म्यूल्स। ये Indian Army में आ रहे हैं, रोबोटिक म्यूल्स हैं, सौ शुरू में आ रहे हैं, फिर इनको देखा जाएगा, फिर और लेंगे। और 130 new generation tethered drone systems through fast track procedures for emergency procurements. अब ये टेथर्ड ड्रोन सिस्टम्स क्या हैं? बेसिकली क्या है कि ग्राउंड बेस्ड स्टेशन से कनेक्टेड रहते हैं वो, और ये उड़ते हैं, और जो विजुअल लाइन ऑफ साइट होता है ना जो, या विजुअल रेंज, उसके दूर जाके भी, उससे अलग होके भी ये काम कर सकते हैं और इंटेलिजेंस गैदर कर सकते हैं। तो ये हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, खास तौर से ऐसे दुर्गम इलाकों में जैसे कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है या लाइन ऑफ कंट्रोल के कुछ ऐसे एरियाज में। मुझे लगता है ज़्यादातर ये चाइना को लेकर ये मामला किया जा रहा है। तो ये बहुत बड़ी खबर है, खासतौर से जेट पैक्स। तो Indian Army किस टेक्नोलॉजी के बारे में सोच रही है, कौन सी टेक्नोलॉजीज के बारे में कह रही है कि यार हमें ये अडेप्ट करना है। एआई के ऊपर बड़ा ज़बरदस्त काम चल रहा है, मैं आपको बताता हूँ। मेरी बात हुई थी किसी से एआई के ऊपर, ब्लॉकचेन के ऊपर, you know five G किस तरीके से इंटीग्रेट करा जा सकता है, ये सारी की सारी चीज़ें और ये कर रहे हैं। आईआईटीज इसमें शामिल है, इसमें डीआरडीओ शामिल है। टॉप कटिंग एज टेक्नोलॉजी में Bharat के, जो अक्सर लोग मुझसे पूछते हैं कि मेजर साहब ये फौज में ये वाली टेक्नोलॉजी आ रही है कि नहीं आ रही, यार ऐसी ऐसी चीज़ें आ रही हैं भाई जो मुझे खुद नहीं पता, ठीक है, और आधे तो फौज बताते नहीं है फौजी, they don't discuss all these things in public, और मेरे सामने भी डिस्कस नहीं करते, करते भी हैं तो मैं यहाँ पे तो बताऊंगा नहीं, जाहिर सी बात है। लेकिन फैक्ट ऑफ the matter is कि लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज आ रही हैं, ये बहुत बढ़िया बात है। अच्छा, अब आते हैं खबर पाकिस्तान, मेरा फेवरेट टॉपिक खबर पाकिस्तान। मोदी जी ने एक बहुत बड़ा जोखिम ले लिया भाई, बहुत बड़ी एक परेशानी मोल ली है मोदी जी ने। मोदी जी ने एससीओ समिट जो होने वाला है, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, इसका समिट होने वाला है मई में गोवा में। एक तो गोवा मई में कौन जाएगा, गोवा मई में जाने वाली जगह नहीं है, बड़ी खूबसूरत जगह है, लेकिन सर्दियों में जाइए तो अच्छा रहता है। गोवा में कर दिया इन्होंने, कर दिया, ठीक है। So they will go to Goa. वहां पे मोदी जी ने बुला लिया है बिलावल भुट्टो को, ठीक है, बिलावल भुट्टो को। वही बिलावल भुट्टो जिसने मोदी जी को खूब उल्टी सीधी गालियां दी और उल्टा सीधा बोला। चलो कोई बात नहीं, बच्चा है, दिमाग से पैदल है, कोई दिक्कत नहीं है। ये बहुत बड़ा खतरा है, मैं बता रहा हूं। स्टेज पे लोग बैठे हुए हैं, स्टेज पे लोग बैठे हुए हैं, वहां पे हेड्स ऑफ स्टेट बैठे हैं, मोदी जी बैठे हैं यहाँ पे, you know Xi Jinping बैठा है यहाँ पे, कोई एक्स वाई जेड दुनिया भर के लोग बैठे हैं वहां पे, ठीक है। वहां पे बिलावल भुट्टो भी बैठा हुआ है और सबके सामने अगर बिलावल भुट्टो मोदी जी से पैसा मांग ले, मोदी जी क्या कर लेंगे आप बताओ। आपके घर पे कोई आ जाए और आपसे बोलते हैं कि भाई साहब पैसा दे दो, आप थोड़ा सा झेप जाएंगे, आपको शर्म सी आ जाएगी, यार देखो घर पे पैसे मांग रहा है, मना भी नहीं कर सकते। यही बिलावल भुट्टो करेगा, मैं बता रहा हूँ। इसने फंसा दिया मोदी जी को और हम लोगों ने खुद अपने आप को फंसा दिया इसको बुला के। ये सबके सामने मांगेगा, सबके सामने मांगेगा और क्योंकि मोदी जी होस्ट हैं, मेजबान हैं, उसको मना भी नहीं कर पाएंगे। और मुझे लगता है यही पाकिस्तान की अब आखिरी तरकीब रह गई है कि Bharat से ऊपर ऊपर तो दुश्मनी की बात करो, गालियां दो, लेकिन चुपके से जाके कटोरा फेंक के मारो, ऐसे ठक से कटोरा फेंक के मारो, उड़ता हुआ आके कटोरा लगेगा। वो लेकर आ रहा है, बहुत बड़ा कटोरा लेकर आ रहा है। तो आप सोचिएगा जरा, आप सोचिए, इमेजिन करिए, आंखें बंद करिए, सोचिए सोचिए, मोदी जी बैठे हैं, बिलावल बैठा है, और बिलावल चुपके से मोदी जी से सबके सामने कह दे, विस्पर करके, मोदी जी जरा आठ दस अरब डॉलर दे दो, तो उसमें मोदी जी क्या कर लेंगे, फंस गए मोदी जी। तो ये पाकिस्तान की बहुत बड़ी साजिश है और बहुत बड़ी चाल है। मैं मजाक नहीं कर रहा, आप लोग सोच रहे हैं मजाक कर रहा हूं, लेकिन आप सोचिएगा कभी इसके बारे में, अगर मांग ले सबके सामने तो क्या कर लेंगे हम लोग, है ना। एनीवे, दूसरी चीज है कि हिना रबानी खर जो उनकी नंबर टू हैं, जो पहले एक जमाने में नंबर वन हुआ करती थी, she was foreign minister, Hina Rabbani Khar कहती हैं कि पाकिस्तान और Bharat के बीच में कोई बैक चैनल बातचीत हो ही नहीं रही। पाकिस्तान और Bharat के बीच में कोई बैक चैनल बात नहीं हो रही है। और इसमें मैं आपको पढ़ के बताता हूं, बड़ी इंटरेस्टिंग चीज है। रबानी स्टेटमेंट यह है कि ever since the incumbent government came to power, there has been no back channel diplomacy going on between India and Pakistan, untold to the rest of the world. जो दुनिया को नहीं पता है ऐसी कोई भी चीज नहीं हो रही, जो भी हो रहा है सबको पता है। Rabbani statement comes a day after Indian media reported that New Delhi invited Foreign Minister Bilawal Bhutto Zardari and Chief Justice of Pakistan Umar Ata Bandial to attend the Foreign Ministers and Chief Justices Conference of the Shanghai Cooperation Organization, which is scheduled to take place in Goa in May. ठीक है, अभी तक पाकिस्तान ने इसका जवाब नहीं दिया है। मुझे लगता है ये लोग सोच समझ के देंगे और मुझे ऐसा लगता है कि ये करेंगे। लेकिन लेकिन हिना रबानी खर का ये स्टेटमेंट है कि पीठ पीछे हमारी बात Bharat से कोई बात नहीं हो रही, जो हो रही है सामने हो रही है। अब यार देखो, पीठ पीछे बात हम पाकिस्तान से करेंगे भी क्यों? ऐसी बात नहीं कि पाकिस्तानी नहीं करना चाहते, उनका प्रधानमंत्री जमीन पे गिर गया, वो लेट गया सामने। शहबाज शरीफ ये कहता है कि हमसे गलती हो गई साहब, माफ करो, हमने अपना सबक सीख लिया। जब आप किसी को ये कहते हैं इंटरनेशनल मीडिया के सामने, आप ये कहते हैं कि हमने लड़ाई लड़ी Bharat से, हमने अपना सबक सीख लिया, क्या सबक सीखा आपने? मैं अगर मेरे सामने शहबाज शरीफ हो तो मैं उससे पूछूं कि सर आपने सबक सीखा क्या है जो आप कह रहे हैं सबक सीख लिया? कौन सा सबक सीखा आपने? बेरोजगारी का सबक सीखा, भुखमरी का सबक सीखा, लेकिन अभी भी पाकिस्तान से आवाजें आती हैं, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, कश्मीरियों से नाता क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। ये जो डायलॉग बाजी आप लोग करते हो ना फिल्मी वाली, मैंने आपको पहले भी बोला था मोदी जी चूड़ियां कस रहे हैं, ठीक है, मोदी जी कस रहे हैं चूड़ियां धीरे धीरे। आप और कश्मीर कश्मीर करो। अभी ढाई हजार से तीन हजार यू नो रुपए का आटा है, राइट, दस किलो का बैग, जो दस किलो का आटा है वो ढाई से लेकर तीन हजार का है। और कश्मीर करो, कश्मीर कश्मीर कश्मीर। आप देखो, आप बोलोगे कश्मीर, मोदी जी करेंगे cut, Kashmir cut, Kashmir cut, cut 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 होता रहेगा। जितना कश्मीर करोगे चूड़ियां उतनी कसते रहेंगे मोदी जी, उतनी चूड़ियां कसते रहेंगे। आटा, सब्जी, घी, you know, everything will start getting more and more, more and more, more and more expensive. और वैसे भी आपके रुपए रुपए की कीमत इतनी ज्यादा खराब हो गई है, इतनी ज्यादा आपके रुपए की कीमत खराब हो गई है, इतनी गिर चुकी है कीमत in comparison to the dollar, that और कश्मीर करोगे कश्मीर करोगे, मैं बता रहा हूं कुछ समय के बाद ये टिश्यू पेपर बन जाएगा। तो मोदी जी बना देंगे टिश्यू पेपर, वो आपके पीछे पड़ गए हाथ धोके, ठीक है, हाथ धोके नहीं, गंगा जी में नहा के आपके पीछे पड़ गए। अब आपके ऊपर है वेदर यू वांट कि जिन्ना की फोटो जिस करेंसी में लगी है, that currency will become tissue paper, I am telling you. मैं टॉयलेट पेपर नहीं कहना चाहता, मैं टिश्यू पेपर थोड़ी सी इज्जत करता हूं आप लोगों की, इसलिए I will say tissue paper, ठीक है जी। अच्छा, पाकिस्तान को पता लग गया है कि Bharat जम्मू और कश्मीर में एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करने वाला है। ये देखो, पाकिस्तान को पता भी लग गया। फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन क्या होता है कि Bharat अपने पर ही अटैक कर देगा, यानी कि India की जो सिक्योरिटी एजेंसीज हैं, भारतीय सेना जो है, वो भारतवासियों को ही मार देगी और पाकिस्तान का नाम खराब कर देगी। अरे पागलों, तुम्हारा नाम खराब कौन करेगा यार, तुम्हारा तो ऑलरेडी नाम खराब है। तुम सोचो ना, किसी का नाम, जिसका नाम हो, जिसकी इज्जत हो, उसकी बेइज्जती करो, उसका नाम खराब करो तो पता भी लगता है कि यार उसमें एफर्ट करो। तुम तो खुद ही लगे हो अपने खुद को जलील करने में। भाई पाकिस्तानीज आर ह्यूमिलेटिंग पाकिस्तानीज, इसमें India क्या करेगा और India कर क्या सकता है? We can do absolutely nothing. हम आपको उतना इंसल्ट कर ही नहीं सकते जितना आप में कैपेबिलिटी है खुद को इंसल्ट करने की, समझ रहे हैं आप? तो ये है कि साहब मोदी जी ने Pakistan's intelligence and security agencies have unearthed India's plans for a false flag operation of alleged infiltration into the Indian illegally occupied Jammu and Kashmir made on the orders of Prime Minister Narendra Modi on the eve of country Republic Day. कि भाई ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन है जिसमें कि ये कहेंगे कि पाकिस्तान से लोग आए कश्मीर में, पाकिस्तान से लोग आए कश्मीर में, उन्होंने यहां पे टेररिज्म करी है और ये प्लान जो है मोदी जी ने सब कुछ छोड़ दिया, Bharat को देखना छोड़ दिया, Bharat की फॉरेन पॉलिसी छोड़ दी मोदी ने, मोदी जी ने Bharat की इकोनॉमी छोड़ दी मोदी जी, सब कुछ मोदी जी ने त्याग दिया, सब कुछ। बस एक चीज याद है कि मुझे अब पाकिस्तान के खिलाफ साजिश करनी है, क्योंकि पाकिस्तान इतना इंपॉर्टेंट है, वो मुल्क जहां पे खाने को खाना नहीं है, जहां पे स्विच दबाओ तो बिजली नहीं आती, वो मुल्क इतना इंपॉर्टेंट है, इतना खास है कि मोदी जी ने पूरे वर्ल्ड अफेयर्स छोड़ दिए, जी ट्वेंटी छोड़ दी, शंघाई कोऑपरेशन छोड़ दिया, सब कुछ छोड़ दिया। जो बाइडेन का कॉल आ रहा है, हेलो हेलो मोदी जी, मोदी जी क्या मैं आपसे बात कर सकता हूं? नहीं जो भाई, अभी हम लोग बात नहीं कर सकते, अभी मुझे पाकिस्तान के खिलाफ साजिश करनी है, मेरे पास टाइम नहीं है। वहां पे शी जिनपिंग कॉल कर रहा है, शी जिनपिंग कह रहा है Modi ji I am Xi Jinping. Modi ji कह रहे हैं नो नो, अभी साजिश करनी है हमने, तुम हमें कॉल मत करो, I am very busy. ये पाकिस्तान, और ये 26 जनवरी को होना था, अब ये 27 है। तो मैं पाकिस्तानी से पूछता हूं, हो गई साजिश, ठंड पै गई, खुश हो गए, स्वाद आ गया? खुद को जलील करते हो यार, खुद को जलील करते हो। पाकिस्तानी इंटेलिजेंस, मुझे तो लगता है पाकिस्तानी एजेंसीज को इंटेलिजेंस कहना ही नहीं चाहिए, इंटेलिजेंस तो है नहीं इनमें, तो पाकिस्तानी अपनी एजेंसीज को इंटेलिजेंस एजेंसीज क्यों कहते हैं, मुझे ये समझ में नहीं आया। Identified three individuals who would play a key role in New Delhi's plan. Bashir, an agent of India's 93 Infantry Brigade. अच्छा, ये पूरा जम्मू एरिया को पेंट कर रखा है इन लोगों ने। And two fellow companions identified as Alam and Aslam. ये करेंगे फॉल्स फ्लैग। बशीर, आलम और असलम ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करेंगे। As per the plan, Bashir was tasked to recruit locals who would then be presented as alleged terror agents attempting to infiltrate into India from Pakistan and then participate in surreptitious activities in IOJK by planting bombs, including an improvised explosive device which will be used to ambush troops from the Indian Army's 93 Brigade of the Dogra Regiment. ये तो हाल है इनके जियो News के। 93 Brigade of the Dogra Regiment, Dogra Regiment के अंदर 93 ब्रिगेड है। भाई साहब, आप, आपकी तो कंट्री में फौजी शासन रह चुका है चार बार, आपको इतनी अकल नहीं है। डोगरा रेजिमेंट 93 ब्रिगेड के अंदर है यार, ये एनीवे, ये लाहौरी चूरन है, इसके बारे में मैं आपको नहीं समझा सकता। जो फौजी देख रहे हैं उनको जोक समझ में आ गया होगा। ये बहुत बड़ा लाहौरी चूरन है, ठीक है जी। Pakistan economy at risk of collapse if IMF deal not revived, ये कोई खबर नहीं है। Pakistan economy has always been at the risk of collapse, हम इसके बारे में बात नहीं करेंगे। Rupee hits a historic low, अब ये रुपी जो है हिस्टोरिक लो हिट कर रहा है और अभी रुपी का जो है वो दो सौ पचपन दशमलव फोर थ्री, ठीक है, यानी तैंतालीस, दो सौ पचपन दशमलव तैंतालीस पे आ गया, यानी दो सौ पचपन मान लो आप, दो सौ पचपन रुपए पे आ गया है, ठीक है। और पाकिस्तान की करेंसी, अच्छा ये पाकिस्तानी कह रहे हैं हमारी करेंसी दो सौ पचपन पे आ गई है, अरे दो सौ पैंसठ पे आ जाए तब तुम क्या बिगाड़ लोगे यार, या दो सौ चवालीस पे हो जाए तब तुम क्या बिगाड़ लोगे, मुझे नहीं समझ में आ रहा है ये सब, ठीक है। Following the government's decision to end its control over the rupee dollar exchange rate as part of the International Monetary Fund condition, the currency slid 9.6% or rupees 24.5 to record a low of 255.43. बच्चों वाली बातें हैं यार इनकी। अच्छा ये देखो, पाकिस्तान ये कह रहा है कि साहब यूएस से कह रहा है कि यार थोड़ा सा हमारी मदद कर दो। ये वही यूएस है जिसको इनका पुराना प्रधानमंत्री गालियां देता था, इमरान खान। बैरूनी मुल्क की साजिश है, फॉरेन कॉन्स्पिरेसी है, इंपोर्टेड हुकूमत नामंजूर, शहबाज शरीफ के लिए कहता था कि अमेरिका है, डोनाल्ड लू ने एक साजिश कर दी। ये यार इतने दोगले लोग क्यों हैं यार, मुझे एक बात समझ में नहीं आती, इतने दोगले क्यों हैं यार, इतने दोगले, इतना दोगलापन। एक बंदा कहता है कि यूएस हमारे पीछे पड़ा हुआ है, दूसरा बंदा कहता है हमारी मदद कर दो। इनमें कोई या तो कोऑर्डिनेशन नहीं है या जरूरत से ज्यादा कोऑर्डिनेशन है। ये भी हो सकता है कि भाई good cop bad cop play करेंगे, तू गाली देना, हम इनकी मिन्नतें करेंगे, तो दोनों का गेम ठीक चलेगा। तो इमरान खान से बोला भाई एक काम कर, इमरान भाई आपकी जिम्मेदारी है कि आप इनको गालियां दो, ठीक है शाहबाज भाई मैं इनको गालियां दूंगा, आप इनकी मिन्नतें करो, इनके तरले करो, इनके हाथ पैर जोड़ो, आप पैसे लाओ। तो गुड कॉप बैड कॉप हम लोग प्ले करेंगे। या तो ये गेम चल रहा है इनका, क्योंकि कुछ महीने पहले ये गालियां दे रहे थे पाकिस्तान की गवर्नमेंट। हम इमरान खान क्यों बोले, he was the prime minister at that time भाई, अप्रैल से पहले और अप्रैल में तो वही प्राइम मिनिस्टर था। कुछ महीने पहले पाकिस्तान की सरकार अमेरिका को गालियां दे रही थी। The government of Pakistan was abusing the Americans. Now the government of Pakistan is saying please help us. A few months back the Pakistani government was abusing the government of France कि तुमने प्रॉफिट मोहम्मद के कार्टून्स बनवाए और उसको फॉरवर्ड कराए। Now the government of Pakistan is saying जी पैसा दे दो हमें, और ले भी लिए उन्होंने तीन सौ कुछ मिलियन उनसे, प्रॉमिस भी ले लिया, आ भी जाएंगे पैसे इनके पास।
यार या तो इनकी सरकार बिल्कुल बेगैरत है, या इनमें कोई मॉरल्स और एथिक्स नहीं है, या बड़ा कंफ्यूजन है, कुछ तो गड़बड़ है बहुत solid, which I am unable to understand. अच्छा दोस्तों, एक खबर है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की। यूनाइटेड स्टेट्स स्पेशल फोर्सेस ने एक आईसिस, इस्लामिक स्टेट के टेररिस्ट को मारा है, अल सुडानी को। यूएस स्पेशल फोर्सेस गई और ये सोमालिया गई। जो बाइडन ने ओके बोल दिया, आप जाके ठोक दो। ये गए। जो पैरा एसएफ का काम होता है या स्पेशल फोर्सेस का काम होता है, यही यही उनका काम है, ठीक है। वो गए, उन्होंने ठोका, वो लोग वापस आ गए। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, बता दिया। अच्छा यार, काम ऐसे होता है। देखो, कभी आपने सुना कि बिन लादेन को मारा, अल सुदानी को मारा, अल जवेरी को मारा, इसको मारा, इसके बारे में किसी ने पूछा हो यार जरा सबूत तो दो यार इसका, जरा तुम्हारी फौजें मार कर आई हैं, सबूत तो दो इसका। कभी आपने टीवी पे डिबेट देखी इसकी? कभी नहीं। स्पोक्स पर्सन आता है, यूएस का प्रेसिडेंट आता है, जी हमने मार दिया, लोग कहते हैं वेल डन, कहानी खत्म, आगे बढ़ो। ये Bharat में ही होता है, सबूत लाओ, सबूत लाओ। नेता कहते हैं कि सबूत लाओ, हमें देखना है। तुम्हें क्या देखना है? और तुम देख भी लोगे तुम्हें क्या समझ में आ जाएगा? तुम्हें समझ में क्या आ जाएगा? ये सबूत मांगते हैं क्योंकि ये चाहते हैं कि Indian Army किस तरीके से अंदर गई, उनकी पूरी स्ट्रेटजी, उनकी पूरी टैक्टिक्स हमें ही पता होनी चाहिए। क्यों पता होनी चाहिए आपको? कि चुपचाप से जाके अपने चीनी दोस्तों को बता दो, अपने पाकिस्तानी दोस्तों को बता दो कि जब Indian Army अगली बार जाए तो फंस जाए वहां पे। मैं आपको एक बात बताऊं, मैं पेट्रियट शूट करने गया था, ठीक है, सेवन सेक्टर आरआर, राष्ट्रीय राइफल्स का है सेवन सेक्टर आरआर। तो सेवन सेक्टर आरआर में जब मैंने शूट करा था एक सीक्वेंस, और मैं पैरा एसएफ वालों के साथ था, ठीक है, पैरा एसएफ का एक ऑफिसर था, बाकी उनके जवान थे, और उसमें मैंने भी बुलेट प्रूफ जैकेट पहनी, मैंने भी हेलमेट पहनी, मेरे हाथ में भी एक ए के फोर्टी सेवन थी, और हम पूरा रिक्रिएट कर रहे थे कि घर के अंदर किस तरीके से जाते हैं। हमने पूरा शूट करा। शूट करने से पहले वो जो पैरा एसएफ का ऑफिसर था ना, उसने मुझसे बोला कि सर आप शूट कर लो, आपका मन है, लेकिन एक चीज़ है मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा एंड में, और आप प्लीज़ मेरी बात मान लेना। मैंने उसको बोला कि ठीक है, आप जो बोलोगे मैं आपकी बात मान लूंगा। पूरा शूट करा। उसके बाद कह रहा सर आपको, आपने शूट कर लिया, ठीक है, अब आप एक काम करिए सर, अब आप इसको डिलीट कर दीजिए। क्यों? क्योंकि कहता है सर जिस तरीके से पैरा एसएफ जाती है, जिस तरीके से जाती है पैरा एसएफ, जिस तरीके से पैरा एसएफ काम करती है, हम किसी को नहीं बताना चाहते।
किसी दूसरे के मुल्क में जाके जो हमने ऑपरेशन कराए वो तो बहुत बड़ी बात है, वो तो अलग लेवल की स्टोरी है। सर्जिकल स्ट्राइक की बात कर रहा हूं। सिर्फ टेलीविजन कैमरास के सामने शोबाजी के लिए, सिर्फ दिखाने के लिए कि पैरा एसएफ ऐसे काम करती है, हम वो भी नहीं दिखाना चाहते। उनके सामने मैंने कैमरा पर्सन्स को बुलाया, दो थे, दोनों उनके सामने डिलीट करा, वाइप आउट करा। मैंने बोला ठीक है, मैं फौजी हूं, मैंने आपको जबान दी। वहां पे एक गुरखा राइफल्स की भी एक यूनिट थी और वो जो गुरखास का सीओ था, commanding officer, he also came to me and he requested me, he said sir आप प्लीज डिलीट करवा दो उसको। I said done यार, मेरी बात हो गई, इट्स डिलीटेड, देख लो। उन्होंने देख लिया, दे वर सेटिस्फाइड। अगर आपका मन था देखने का सर, हो गया है, ये टीवी पे नहीं जा सकता। This is the level of secrecy that you know special forces operate with. उनकी शक्लें हम नहीं दिखा सकते कहीं पे, जब तक गवर्नमेंट सैंक्शन ना करे, आर्मी हेडक्वार्टर सैंक्शन ना करे, उनके फेसेस नहीं आते कभी। मैंने स्पेशल फोर्सेज ट्रेनिंग स्कूल जो एस एफ टी एस बोलते हैं, नाहन में एक है, नाहन हिमाचल प्रदेश में है, चंडीगढ़ से रास्ता जाता है, चंडीगढ़ के बाहर से। वहाँ पे वन पैरा एस एफ बी और एस एफ टी एस भी है, स्पेशल फोर्सेस ट्रेनिंग स्कूल। मैंने एस एफ टी एस के साथ शूट करा, ठीक है, मैं चार पाँच दिन रहा उनके साथ, और मैंने पैरा एस एफ के साथ शूट करा, एक बंदे की शक्ल नहीं आई उसमें, और पूरा पेट्रियट का पैंतालीस मिनट का एपिसोड शूट हो गया, एक शख्स की शक्ल नहीं आई उसमें। या तो उन्होंने नकाब पहने हुए थे, या फेस उन्होंने ब्लर करवा दिया, या ऐसे शूट कर रहे थे, पीछे से सर का पीछे वाला हिस्सा दिख रहा था। वो इतनी सीक्रेसी मेंटेन करते हैं कि वो बताते नहीं है कि हम कौन हैं, क्या हैं, क्या करते हैं। That is the level of secrecy. यहाँ पे हमारे नेता ये चाहते हैं कि पैरा एसएफ किस तरीके से पाकिस्तान में गई, जरा हमें भी प्रूफ दो यार, हमें बड़ा मजा आ रहा है देखने के लिए। ये मरवाने वाली बात कर रहे हैं, ठीक है। तो मैंने आपको बता दिया, अल सुडानी को मारा, किसी ने सबूत नहीं मांगा। ये यहीं पे कल्चर है Bharat में कि सबूत दे दो, सबूत दे दो। दोस्तों आज का एपिसोड यहीं पे खत्म होता है। अब हम आते हैं अपने favourite round, question and answers. तो दोस्तों जो पहला सवाल है वो गौरव विनय का है। ये कह रहे हैं कि reposting the question again today. Gaurav ji बहुत बहुत धन्यवाद आपके सवाल के लिए। I am about to enter my third year of MBBS. I have started to explore my career options after graduation. Army Medical Corps is something that has really interested me and I'm willing to serve in the armed forces. Since you're an ex-serviceman, can you please share your insights about AMC and the life of doctors in the Indian Army? देखिए, doctors in the Indian Army have the same life uh, that doctors outside have, except that it is far more challenging. ठीक है, uh, देखिए पैसे तो फौज में उतने ही मिलते हैं, राइट? जैसे बाहर अगर कोई बड़ा डॉक्टर है तो करोड़पति भी हो सकता है, फौज में तो इसका कोई स्कोप है नहीं ज़्यादा पैसे का, तो जो सबकी सैलरी होती है वो डॉक्टर की भी होती है। लेकिन वो वर्दी वाला होता है, वो ऑफिसर भी होता है, तो first he is an officer. If he is a if he is a captain, it will always be captain doctor so and so, major doctor. The rank comes before doctor. इसका मतलब क्या है? अगर मान लीजिए, मैं हूं नहीं लेकिन सिर्फ मान लीजिए कि मैं अगर डॉक्टर हूं फौज में, तो होगा मेजर ब्रैकेट में doctor Gaurav Arya. So That is true for doctors everywhere, and they can be lieutenant generals और they can be captains, it doesn't matter, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। They are officers first, ठीक है। एक तो हमें ये बात समझनी पड़ेगी। दूसरी चीज़ ये है कि एक आ, मैं बबीना में था, शूट कर रहा था सिल्वर स्ट्राइक ब्रिगेड के साथ। तो आ, मेरा कोर्समेट है brigadier Shantanu Goyal, he was commanding Silver Strike Brigade. तो उन्हीं के एक यूनिट का आरएमओ था, आ, जो मेडिकल ऑफिसर था उसी ब्रिगेड के एक यूनिट का। तो मैंने डॉक्टर से पूछा, मैंने बोला डॉक यार एक बात बताओ, आपने काम क्या करा, और you know he was talking about his adventures, होता है ना जैसे फौजी बातचीत होती है, और ये है इसमें पेट्रियट में अगर आप जाएंगे तो आपको दिखेगा, कहीं पे आप ढूंढिएगा, बबीना में थी ये शूटिंग हुई थी सिल्वर स्ट्राइक ब्रिगेड के साथ। तो उस डॉक्टर ने बड़ी इंटरेस्टिंग बात बोली, उसने बोला कि मैं ऐसा डॉक्टर हूँ, मैं दो किस्म की गोली देता हूँ, एक तो पेशेंट को गोली और एक आतंकवादी को गोली। तो मेरे पास दो किस्म की गोली रहती है। तो यही फौज के डॉक्टर करते हैं। मैं इसेंशली आपको ये बता रहा हूँ कि अगर आप जाएंगे किसी भी फौजी हॉस्पिटल में तो आपको वो डॉक्टर्स नहीं दिखेंगे जैसे आपको दिखते हैं ना, सफ़ेद कपड़े उनके होते हैं, जैकेट होती है, या फिर ऊपर से वो नीला रोब पहने रहते हैं। आप जनरली जाएंगे, मैं तो 92 बेस हॉस्पिटल श्रीनगर में भर्ती हो रखा हूँ, मैं एडमिट वहाँ पे हो चुका हूँ for a certain length of time also, ऐसा नहीं कि एक दो दिन, certain length of time I was admitted there in Srinagar. मैं बात कर रहा हूँ 97, 98 उसके आसपास की, मुझे याद नहीं साल। तो वहाँ पे भी डॉक्टर कॉम्बैट ड्रेस पहन के आते थे, आपको लगता था फौजी ड्यूटी पे जा रहा है, बड़े बड़े बूट्स, कॉम्बैट ड्रेस, बेरेज, पूरा फुल रैंक के साथ, रिबन्स के साथ। तो they are soldiers who are doctors, but essentially all of them are soldiers. इतना मैं जानता हूं इनके बारे में। अर्पिता शर्मा जी, अर्पिता शर्मा जी का सवाल है कि Pakistan military has been ranked number 7, upgraded a couple of ranks from last year. ये ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स की बात कर रही हैं। What is your opinion on this, is it reliable, true, and if not what would be the reason for publishing this way? देखिए इसमें ना, I don't think it's a false picture, इसमें काफी चीज हैं। अब अगर उस कंट्री के पास न्यूक्लियर वेपन्स हैं तो ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स में जाहिर सी बात है कि ऊपर ही होगा, चाहे कन्वेंशनली आर्मी और किसी की बेहतर हो, लेकिन nuclear weapons carry a lot of weight, and I think that is why it is where it is at number 7. Fact of the matter is that Pakistan does not have the money to fight a war. Pakistan के पास पैसे नहीं है कि जंग लड़ ले। आज की तारीख में मैं आपको बताऊं, पाकिस्तान के पास इतने पैसे नहीं है कि एक इन्फेंट्री डिवीजन को मोबिलाइज कर दे। लड़ाई तो बहुत दूर की बात है, लड़ाई भूल जाइए, लड़ाई भूल जाइए। Pakistan does not have the money to you know operationalize, send into operation one infantry division. उसके पास है ही नहीं पैसा। There is no foreign exchange, there is no reserve, there is no money, there is nothing. वो तनख्वाहें दे पा रहे हैं ना अपनी फौज को और अपने वेटरन्स को किसी तरीके से पेंशन दे पा रहे हैं, बहुत बड़ी बात है। This is a huge thing, ये बहुत बड़ा अचीवमेंट है पाकिस्तान के लिए। वो आप कह रहे हैं लड़ाई की बात, मैम ये ये फांके से हैं लोग, तो इनका बहुत बुरा हाल है। तो fire power index, global fire power index, I think ये मेरा मानना है कि it's basically because of nuclear weapons, क्योंकि conventional capability it depends on money, even nuclear actually depends on lot of money, and तो पाकिस्तान का बुरा हाल है आज की तारीख में। तीसरा सवाल है आकाश यादव जी। आकाश यादव जी ये कहते हैं कि thanks a lot sir for your time sir, I have a question, is the Pakistani parliament filled with idiots? मैं नहीं कह रहा, ये आकाश जी ने बोला है, they filled with idiots. Why don't they concentrate on their economy instead of constantly looking for money from other nations? Why do they spend a lot more money importing cars and arms rather than importing grain? अब आकाश जी, ये जो आप कह रहे हैं ना कि ये अब इतनी चीज उनको समझ में आ जाती है तो फिर तो खेल ही खत्म हो जाता है। इतनी सिंपल सी बात कि focus on your economy, focus on your economy, don't focus on all this ये तामझाम कश्मीर फश्मीर, इससे कुछ ना होने वाला, तुम्हें कुछ नहीं मिलेगा। अगर तुम्हारी इकोनॉमी स्ट्रांग है तो तुम कश्मीर के ऊपर आवाज़ बुलंद करोगे, लोग सुनेंगे, भिखारी की कौन सुनता है, राइट? लेकिन ये करते हैं ये लोग, गाड़ियां इंपोर्ट कर रहे हैं, 1.2 बिलियन डॉलर्स की गाड़ियां इंपोर्ट कर दी इन्होंने, पता नहीं 2200 यानी कि 2200 लगभग गाड़ियां, जिसमें 600 650 तो इनकी इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स थी, हमने कवर करा था पिछली बार। तो ये दे, दे पाकिस्तान को समझना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। ये अपने लेवल पे चलते हैं लोग, ये अजीब और गरीब हरकतें करते हैं, ये खुद को नुकसान पहुंचाते हैं और बाहर साजिशें ढूंढते हैं, ठीक है। फिर कहते हैं हमारे साथ धोखा हो गया, हमारे साथ साजिशें हो गई, जबकि खुद अपने आप को, अब कौन से यहूदी ने और कौन से हिंदू ने इनको ये बोला था कि तुम जाके, जब तुम्हारे पास खाने के लिए खाना नहीं है, तुम चुपचाप से जाके एक काम करो बेटा, ज़्यादा कुछ नहीं करना, तुम 2200 इंपोर्टेड गाड़ियां tax free duty free import कर लो, या फौजियों को अपने ड्यूटी फ्री दे दो, उस पर टैक्स मत लगाना, बुलेट प्रूफ गाड़ी, जिसमें से काफ़ी कुछ फौजियों के लिए भी थी, I think 20-30% वर फौजीज। किसने बोला पाकिस्तान को? किसी यहूदी ने बोला, किसी हिंदू ने बोला? जो कहते हैं कि यहूदी और हिंदू की साजिश है, यहूद और हनूद की पता नहीं कौन कौन से अजीब गरीब टर्म्स यूज करते हैं, किसने बोला इनको? ये खुद ही करते हैं, खुद ही को जूते मारते हैं, खुद ही जलील होते हैं, फिर बाहर ढूंढते हैं कॉन्स्पिरेसी। तो आपके सवाल का जवाब आकाश जी ना मेरे पास है ना पाकिस्तानी, ये सवाल का जवाब है ही नहीं जो आपने पूछा है। मिस्टर आकाश यादव, मैं आपके लिए बोल रहा हूं, ये जो आपने सवाल पूछा है भाई, इसका सवाल का जवाब किसी के पास नहीं है। ये अजीब से लोग हैं, इनकी सॉफ्टवेयर अजीब सी है और इनको समझना मुश्किल है, राइट? अभी भी आप आधे पाकिस्तानियों से पूछिएगा, आधे पाकिस्तानी आपको, आप ये इंटरव्यू लेते हैं ना, वो देखते हैं, वो यूट्यूबर जाते हैं इंटरव्यू लेते हैं, आधे पाकिस्तानी ये समझते हैं, ठीक है, उनके यहाँ अनाज नहीं है खाने को, पर वो जेन्युइनली बिलीव करते हैं कि वो Bharat सामान भेज रहे हैं, Bharat एक्सपोर्ट कर रहे हैं और हम लोग पाकिस्तान का दिया हुआ खाना खा रहे हैं। 50% ऑफ the Pakistani थिंक। अब आप ऐसी जहनीत के साथ आप कैसे लड़ सकते हैं, आप कैसे उनको कन्विंस कर सकते हैं? जो एक बेवकूफ़ों की, अहमकों की जन्नत में रहता है, आप उस बंदे से क्या एक्सपेक्ट करते हैं? They are living in a fool's paradise.
अच्छा, आखिरी जो सवाल है वो तपस्या जी। तपस्या जी ऐसा है कि आपका, आप लिख रही हैं नमस्ते, जय हिंद, जय हिंद तपस्या जी। I have a question for you. While Pakistan is on the verge of economic collapse, how and where does the ISI get funds to carry out anti-India terror activities? As we all know, Khalistan is an ugly brainchild of ISI and it is alive and very active in Canada, UK and other Western countries. Even the so-called farmers' protest was funded by these goons to destabilize our country, sir. Who's funding them? First of all, मैं आपको बता दूं, farmers protest, right? हाँ, उसमें खालिस्तानी एलिमेंट्स थे, बट पूरे फार्मर्स ऐसे नहीं थे। मैंने बड़े करीब से देखा है, ऐसे नहीं थे पूरे फार्मर्स। तो ये आपकी बात से मैं अग्री नहीं करता हूं, बट हाँ, उसमें खालिस्तानी एलिमेंट्स आ गए थे और वो भाग गए। चूहे का दिल है खालिस्तानियों का, तो जब दिल्ली पुलिस ने डंडे घुमाए तो सब सब भाग गए, एक दिन गायब हो गए सारे के सारे। लेकिन सारे फार्मर्स खालिस्तानी हैं ऐसी बात गलत है। उसमें से कुछ वन और टू परसेंट होंगे, बाकी 98% का ऐसा कोई लेना देना था नहीं। उनकी प्रोटेस्ट सही थी गलत थी ये मुझे नहीं पता, लेकिन उनका पूरा हक था, वो प्रोटेस्ट कर सकते हैं। This is a free country, it's a democracy यार, अब करना चाहते हैं करें वो, राइट। पाकिस्तान के पास पैसा कहां से आता है? ज्यादातर पाकिस्तान की जो फंडिंग आती है इसमें नार्को टेररिज्म से आती है। और ये आज का काम नहीं, बहुत पुराना काम है कि अफगानिस्तान से जो हेरोइन आती है, जो कोकेन आती है अफगानिस्तान से, वो पाकिस्तानी आईएसआई के ट्रक्स में आती है, पाकिस्तानी आर्मी के ट्रक्स में आती है कराची तक। और ये रूट 30-40 साल से चल रहा है, ये फर्स्ट अफगान जिहाद के टाइम से ही चल रहा है। And that is how Pakistan funds it. Pakistan ये नहीं कहता कि हम हाफिज सईद को इतने करोड़ रुपए दे देंगे, जाओ India में बॉम्ब ब्लास्ट करो, ना ना, ऐसा नहीं होता। ये कभी और मैं इसके ऊपर एक पूरा सेशन लूंगा, आप लोगों को बताऊंगा किस तरीके से नार्को टेररिज्म होती है, ठीक है। इसमें आ, क्या क्या है, you know, golden crescent क्या है, गोल्डन ट्रायंगल क्या है, ये कॉन्सेप्ट्स क्या है, कौन कौन से देश किस तरीके से रिफाइन होती है, कहाँ पे उगाई जाती है, कैसे ये पाकिस्तान में आती है, पाकिस्तान पाकिस्तान की आर्मी, नेवी और एयरफोर्स किस तरीके से हेल्प करते हैं, खासतौर से आईएसआई किस तरीके से मदद करती है कि ये दुनिया भर में फैले। तो दोस्तों आज का एपिसोड यहीं पे खत्म होता है। मैं आशा करता हूं कि आपको एपिसोड पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा और Chanakya Forum का मोबाइल फोन ऐप जरूर डाउनलोड करिएगा दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम और Bharat माता की जय।